बच्चों, आपका army public school Ambala cantt के यूट्यूब चैनल Academia Ambala में स्वागत है। बच्चों, आज हम खुलते पंख पाठ दस दो गौरैया के अभ्यास कार्य के बारे में पढ़ेंगे। बच्चों, आपने पहले वीडियो में दो गौरैया के, के, के बारे में पठन के बारे में जाना था। आज हम अभ्यास कार्य के बारे में जानेंगे। तो बच्चों, सबसे पहले हम शब्द अर्थ देखते हैं। इसका पहला शब्द है छावनी। छावनी का अर्थ है पड़ाव या शिविर। तो जैसे सैन बच्चों, सेना पथिकों आदि का कुछ समय के लिए रास्ते में कहीं ठहरना, कि थोड़े समय के लिए रास्ते में ठहरना, उस छावनी का मीनिंग होता है पड़ाव। पड़ाव मतलब कि सेना आदि का कुछ समय के लिए रास्ते में ठहरना। जाहिर मतलब स्पष्ट, साफ तौर पर कि बिल्कुल साफ है, ये जाहिर है कि हम जैसे कहते हैं कि जाहिर है कि ये बात तो बिल्कुल साफ है। व्यंग्य मीन्स ताना, किसी को जैसे हम इंग्लिश में कहते हैं ना कि टॉन्ट कर रहे हैं कि किसी को ताना मारना, हँसी मजाक में किसी को ए, किसी के बारे में ए, कह देना कि ये व्यक्ति ऐसा है, या किसी की बातों ही बातों में किसी को सुनाना। ठकोरा में का मतलब है ठक ठक करना, कोई आवाज़ करना। छाती फुलाए गर्व से, बहुत अभिमान से, मतलब कि हाँ जैसे किसी कोई काम करके किसी ने कोई अच्छा काम किया होता है ना, कहते हैं कि इतना अच्छा काम किया कि वो उसकी वो गर्व से उसको बहुत खुशी हुई। तो इसका मीनिंग है छाती फुलाए। मल्हार, मल्हार एक राग होता है बच्चों जो वर्षा ऋतु में गाया जाता है। तो लेकिन अब ये शब्द गौरैयों के बारे में प्रयोग किया गया है। गौरैया ने ये नहीं कि वो मल्हार राग गा रही थी, वो आवाज़ कर चींची की आवाज़ कर रही थी, जिससे लग, ऐसा लगता था कि मानो वो कि मल्हार राग गा रही हो। थिगलियाँ, थिगलियाँ बच्चों कपड़े के, पुराने कपड़े के छोटे छोटे।